अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बिल्कुल ठीक होंगे। Welcome to my channel life with HiraHashaam. आज की वीडियो में मैंने कहा पाकिस्तान ब्रांड का मैं आपको मेकअप दिखाती हूँ कौन सा अच्छा है, क्योंकि हम आपको पता है कि बाहर का ब्रांड अब यूज़ नहीं कर सकते। लेकिन खैर जो चीज़ें ले चुके हुए हैं वो तो अब हमने यूज़ करनी ही करनी है, लेकिन आगे हम ज़ाहिर शादियाँ हैं, लोग मेकअप ले रहे हैं, बहुत कुछ ले रहे हैं, तो क्यों ना आपको दिखाया जाए कि पाकिस्तान ब्रांड का आप अच्छा मेकअप और रीज़नेबल कौन सा ले सकते हैं। फाउंडेशन की बात करते हैं तो ये बोनांज़ा सतरंगी की है टॉप फेस, और इस पर मैंने थोड़ा कलर ना थोड़ा डार्क ले लिया था ज़ीरो ज़ीरो फोर। ये मेरे लिए काफ़ी डार्क था, मुझे आइवरी सूट करता है। तो फिर मैंने ये जो ब्यूटीफाई बाय आमना का मैंने फेयर कलर लिया ज़ीरो वन, और मैं फिर इन दोनों को मिक्स करके लगा लेती हूँ। ये देखिए ये डार्क है और वो फेयर कलर है, बिल्कुल बिल्कुल फेयर है, ज़ीरो वन नंबर है, तो ये मेरे लिए फिर ठीक रहता है। और उसके बाद उसके बाद आपको पता है कि मुझे ये मेबलिन का मेकअप बहुत पसंद था, तो आपको पता है कि ये भी हम यूज़ नहीं कर सकते। और शायद टूट गई है, नहीं बची होगी <laughs> वो भी, ये बच ही गया है, मतलब टूटा नहीं है, इतनी ज़ोर से गिरा है। चलें किस्मत अच्छी थी इसकी, बच गई है। और ये बोनांज़ा सतरंगी का ही है, मतलब ये मेबलिन का था, और वो हम आपको पता है कि आगे मेबलिन का मेकअप ले नहीं सकते, क्योंकि मुझे तो मेबलिन का मेकअप बहुत पसंद है, उसकी हर चीज़ बहुत पसंद है, लेकिन अब क्या करें। और ये भी कंसीलर है, ये भी बोनांज़ा सतरंगी का बहुत अच्छा है। तो ये मेरे पास ना कलर इंस्टीट्यूट का एक क्रेयॉन है और ये इटली का है, मुझे नहीं पता कि इसको ये ब्रांड हम यूज़ कर सकते हैं या नहीं। ये है कि इसका कलर बहुत अच्छा है और ये यूज़ करने में बहुत अच्छा कलर, पिंक हॉट पिंक सा कलर होता है, बहुत अच्छा ये रहा है मेरे, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। स्टिक्स में पाकिस्तानी ब्रांड के मेरे पास यही हैं और ये काफ़ी अच्छे हैं। रिवाज है, हिम्पाला है और <clears throat> टॉप फेस है बोनांज़ा सतरंगी, और इसके अलावा Golden Rose, वो मेरे ख्याल से बेस्ट है। Golden Rose की लिपस्टिक बेस्ट है, बहुत ज़बरदस्त है। इसमें आ, मतलब मैट लिपस्टिक हो या लिप ग्लॉस हो, बहुत अच्छे हैं इनके। पाकिस्तानी सन ब्लॉक की बात की जाए तो ये बेस्ट है, कोई ये पील ऑफ नहीं हुआ और वाइट कास्ट बिल्कुल नहीं छोड़ता। ये टिंटेड सन ब्लॉक है एस पी सिक्सटी के साथ, बहुत ज़बरदस्त है, मुझे अच्छा लगा है, मैंने कहा क्यों ना आपको बताया जाए।
अच्छा, मुझे किसी ने कहा था कि इसका भी आपने ज़रूर बताना है, तो ये बस ठीक है, मतलब अच्छा है, ठीक है बस। तो दूसरा ये कि ये गार्नियर का है, अब क्या कर सकते हैं। की जाए मिस रोज़ के मेकअप की, वो भी अच्छा है, मतलब Golden Rose का भी अच्छा है, स्वीट टच ये भी अच्छे हैं सारे। आ, उसके अलावा जो ये सफ़ायर और इन, इन सफ़ायर का तो मैंने कभी नहीं देखा ना लाइमलाइट का देखा, मैंने एक नेल कलर ही लिया था लाइमलाइट से, वो मुझे अच्छा लगा था। यही बात है ना, ट्राई करने से ही पता चलता है ना कि हम सिर्फ बाहर का मेकअप जी बाहर का होना चाहिए, पाकिस्तानी ब्रांड को हम कुछ समझते ही नहीं हैं। लेकिन अब हमें समझना पड़ेगा सारा, मतलब पाकिस्तानी ब्रांड को, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं और हमें पाकिस्तानी चीज़ें यूज़ करनी पड़ेंगी। तो वीडियो पसंद आए तो बस लाइक करें, सब्सक्राइब करें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।